वालकम गाइस वालकम बाक टो मिश्टर व्यास और आज एक्जकली हम बात करने वाले CCPA का पंगा क्या है आप ऐसे बहुत सा लोगों को भी पिछल तीन-चार दिनों के इमेल साय होंगे जिसको नहीं आया तो एक नया इमेल आएगा जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पार है वह है इंपोर्टेंट अपडेट्स अपडेट्स अबाउट इस तरीके साब को इमेल आया होगा जहां पर डिटेल में कुछ संब्री होगा इससे पहले कि मैं AdSense अकाउन में जाके आपको दिखाओ कि इसमें क्या क्या चैनियर्स आपको करने आए तो हम पहले समझेंगे कि यह एक्जाक्ली लो क्या है तो जैसे आपको पता है अभी रिसान के जो यूट्यूब के अंदर भी एक अपडेट आया था पौपा के नाम अगर तो अल्टिमेटल यह सारे जितने भी AdSense के प्रोड़क्स है वह है तो गूगल के ही तो गूगल ने डिसाइड कि है कि अभी अगर फ्यूचर में कहीं से भी प्राइवेसे पॉलिसी में चेंज़ेस होता है किसी भी कंट्री या सीटी स्पेसिफिक लॉक अंदर तो उ इसको सपोर्ट करने के लिए सारे AdSense अकाउंट के अंदर इसको दिखाया गया और हमसे इन्होंने रिक्वेस्ट की है कि आप इनके CCPA जो एक्ट है उसको या तो फॉलो कर सकते है नहीं फॉलो कर सकते है या फिर रिक्वेस्ट की गई है कि आप इसमें से कुछ ऑप्शन को प्रडक्शन लो तो उसके अंदर आपके डेटा को पर्सनलाइज किया जाता है आपकी पर्मिशन के बगर कोई भी ब्राउजर या किसी बत्रेकर कोई भी अगर मतलब प्लैटफोर्म है तो आपके डेटा को यूज नहीं कर सकता है तो इसी के हिसाब से CCPA जो एक्ट है जो किमेंड हुआ है वह एप्लिकेबट होने वाला जैनुटी वन यडाइज यह अ वहां के डेटा प्राइव सी लोके त्रूरों ने चिंटेंट यह आपको नहीं तो किंडि accent देना चाहते हैं नहीं चाहते हैं जब भी आप Google के अंदर कुछ भी ब्राउज करते हैं जैसे आप भी कुछ hosting के बारे में ब्राउज कर रहे हैं तो उस case के अंदर आपका data आपका cache memory होता है वहाँ पर stored रहता है और जब भी Google जो होता है या फिर AdSense का ad display होता तो पहले चेक करता है कि आपने अभी तक आपके ब्राउजर के अंदर क्या-क्या search किया है तो आपकी cache memory से data pull करता है और इसके विहाब पे आपके content के अंदर वह ad को दिखाता है तो यह mechanism होता है AdSense का ad दिखाने का क्यों कि हम जैसे users इसने AdSense को यह authority देखे रहे है या Google को यह authority देखे रहे है कि मेरे data को यूज कर सकते हो मेरी personalized ad दिखाने के लिए वह ad में जो मैं देखना चाहता हूं या वह ad जो मेरी interest से related है तो यह हमने permission दे रहे है तो यह California act के थूरू उन्होंने changes किया है कि अभी आप Google को या तो restrict कर सकते है कि नहीं हमारे data मत यूज करो या फिर आप उसको permission दे सकते है कि आप हमारे data यूज कर सकते हो तो ultimately Google AdSense चाहता है कि आप इनकी जो policy है उसको comply करो उसके साथ में चलो और हमने आपको बता दिये राइट तो इसी case के अंदर मैं मेरे एक AdSense के account आपको दिखाऊंगा तो यहां पर इस तरीके से आपको एक message आ रहा होगा आपके AdSense के अंदर the California Consumer Privacy Act और देखे इसको कैसे manage करना तो यहां पर आपको take action पर click करना जैसे ही आप take action पर click करते हैं यहां पर आपको दो options होगे एक option वो यहां पर आपको suggest करेगा कि क्या आप इस policy को comply करना चाहते हैं या फिर दूसरा option शो करेगा कि क्या आप इस policy को comply नहीं करना चाहते हैं अगर आप पहला option चूज करते है don't restrict data processing तो उस case के अंदर यह होता है कि मतलब कि जैसा ही आपकी कोई website है उसको अगर California के अंदर को user open करता है तो automatically Google क्या करेगा उसके जो personalized feed से वहां से data उठाएगा और उसके interest के इसाप से date मतलब कि वहां पे ad को publish करेगा imagine कि जब वो contain पढ़ रहा है वो totally blogging से related है लेकिन वो पूरे दिन search कर रहा था किसी भी different projects के या किसे different materials के बारे में तो उसको different materials के add वहां पर दिखेगी मतलब की हमने user को मतलब की user ने restrict नहीं किया है अभी भी Google उसके personalized data को pull कर सकता और add दिखा सकता है और दूसरा है अगर मैं इस option को click करता हो restrict data processing मतलब क्या अभी उसके personalized add के इसाप से वहाँ पर नहीं दिखाई जाएगे based on the content जो आपका CPCR जिस type का content है सिर्फ उसी से related add दिखाई जाएगे तो यहाँ पर मेरा suggestion है कि अगर ऐसा कोई amendment हुऊ as a cpa जो कि specially इस पर believe करता है कि हाँ यूजर के data को privacy maintain करने तो मैं as a publisher मुझे भी उस policy को follow करना चाहिए तो यहाँ पर मुझे option choose करना चाहिए restrict data processing मतलब की उसके data को आपको pull नहीं करना है उसकी personalized add नहीं दिखानी है आपको वही add दिखानी है जिस से related content है तो यहाँ पर आपको यह option choose करना है तो इससे आपकी earning पर कोई impact होगा या नहीं इस है तो आपको बिना कुछ सोच है समझे रस्टिक data processing पर क्लिक करके save changes पर क्लिक करना है जिसे यह आप करते हैं आप उसकी policy को comply कर देखते है as a advertiser आप उसको कह सकता है कि हाँ भाई मैंने यह काम कर दिया है जिसे आप save changes पर क्लिक करते है आपका काम बन जाता है इसके आप उनकी help कर रहो उनको comply कर रहो that's all अगर आप ऐसा ही सिखना चाहते है ब्लोगिंग से टेट अनलिमिटर इंफॉमेशन तो विदाउट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फेस्बूक ग्रूप को definitely join कीजिएगा और आज के लिए इतना है फिर मिलें इने बूदे करने त